नमस्कार दोस्तों, आज हम खड़े हैं फोर्स मोटर्स के शोरूम बी के फोर्स अजमेर पर। दोस्तों, किसी भी प्रकार की फोर्स मोटर्स की गाड़ी के बारे में अगर जानना हो, गाड़ी परचेस करनी हो तो आप यहां पर संपर्क कर सकते हैं दोस्तों बी के फोर्स अजमेर पे। दोस्तों, यहाँ का एड्रेस है near Nareli Jain temple, Ajmer bypass, national highway आठ, Badliya, Ajmer. Nine seven double nine two nine zero triple one triple two triple four तक आप हमें यहाँ पर संपर्क कर सकते हैं दोस्तों। आज हम बात करने वाले हैं फोर्स मोटर्स के आने वाली इस स्कूल बस के बारे में दोस्तों। तो एंड तक आप हमारे साथ बने रहिए। चैनल पर नए हो तो प्लीज़ चैनल सब्सक्राइब जो कर लीजिएगा और पास से लगी बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिएगा ताकि इस चैनल पर आपको हर नई नई गाड़ी और हमेशा मिलती रहें। और सामने जो मॉडल देख सकते हैं ये मॉडल है सत्रह प्लस डी मॉडल और इसी प्रकार से फोर्स मोटर्स के कई सारे मॉडल्स भी हैं। और यहीं पर अगर इसकी प्राइस की बात की जाए तो लगभग लगभग चौदह से सवा चौदह लाख रुपए तक इसकी एक शोरूम प्राइस है हमारे यहाँ पर। और इसी के साथ साथ Force Motors school bus, delivery van, Force Cruiser, ambulance वगैरह कई सारे और भी मॉडल्स बनाती हैं दोस्तों। और कुछ इस तरह की की मिलती हैं जो कि फोर्स मोटर्स लगभग लगभग हर गाड़ी में इसी प्रकार की देती हैं। और यहीं पर बात कर लेते हैं इसके फ्रंट से, तो और यहीं पे आप देख सकते हैं इसका हेडलाइट सेटअप, हाई बीम और लो बीम अलग अलग आपको यहाँ पर हेलोजन बल्ब के साथ मिलने वाला है और ऊपर आपको मिल जाता है इंडिकेटर और कुछ इस प्रकार की काफ़ी बड़े साइज़ की इसकी ग्रिल मिलने वाली है। फोर्स मोटर्स का काफ़ी बड़ा सारा लोगो और फोर्स मोटर्स की बेजिंग आपको यहाँ पर देखने को मिलेगी। ब्लैक कलर का बम्पर, यहाँ पर आपको इसमें फॉग लैम्प्स के लिए जगह दी गई है, कंपनी फिटेड नहीं है, आप इसमें लगवा सकते हैं। यह मिल जाता है टोइंग हुक और इधर मिलती है आपको इसमें नंबर प्लेट्स की जगह। वो ग्रिल में भी काफ़ी अच्छा गेप मिल जाता है जिससे कि रेडिएटर को अच्छी और ताज़ा हवा यहाँ पर मिल सके। और यहाँ पे बात कर लेते हैं इसके फ्रंट सस्पेंशन की, तो आपको इसके अंदर मिलने वाला है anti roll bar with leaf spring and hydraulic shock absorber. Force Motors के ट्रेवलर मॉडल में सब में अभी आपको यूरिया सिस्टम मिलने वाला है, लेकिन इस मॉडल में आपको यूरिया यानी कि एडब्ल्यू सिस्टम नहीं मिलने वाला दोस्तों। क्या है, यहाँ आपको डबल वाइपर्स और डबल जेट्स मिलने वाले हैं दोनों में। स्कूल बस की ब्रांडिंग, साठ किलोमीटर पर हाउस कंपनी इसमें स्पीड लिमिट दी गई है साठ किलोमीटर की। स्कूल बस की ब्रांडिंग और सभी स्कूल बसों में आपको यहाँ पर सिक्सटी किलोमीटर स्पीड लिमिट दी गई है दोस्तों। फोर्स मोटर्स की ट्रेवलर में आपको चेचिस नहीं मिलता है क्योंकि इसमें आपको मिलता है मोनोकोक चेचिस।
और यहीं पे बात कर लेते हैं साइड प्रोफाइल्स की, तो कुछ इस प्रकार का नज़र आता है इसका साइड प्रोफाइल। और यहीं पे बात कर लेते हैं सबसे पहले टायर की, तो आपको इसमें मिलने वाला है दो सौ पंद्रह बटा पिचहत्तर और पंद्रह इंच का टायर स्टील रिम के साथ। फ्रंट में आपको इसमें डिस्क ब्रेक देखने को मिलेंगे। यह मिलता है काफ़ी बिग साइज का indicator. Traveller schooler F M two point six C R की यहाँ पर बेसिंग देखने को मिलेगी। और कुछ इस प्रकार के बिग साइज के इसमें मिलने वाले हैं इसके O R V M, black colour के डोर हैंडल्स। और यहाँ सेफ्टी का भी काफ़ी अच्छे से ध्यान रखा गया है। और इसकी खिड़कियों का यहाँ पर देख सकते हैं कि पाइप्स लगाए गए हैं ताकि बच्चे अपने हाथ वगैरह और मुंह वगैरह बाहर नहीं निकाल सकें। यहाँ पर मिलती है फ्यूल फिलर कैप। और यहाँ अगर इसके फ्यूल टैंक क्षमता की बात करें तो लगभग लगभग साठ से पैंसठ लीटर का इसका फ्यूल टैंक मिलता है। और अगर पीछे की बात की जाए तो पीछे आपको इसमें ड्रम ब्रेक सिस्टम मिलने वाला है। और यहाँ पे बात कर लेते हैं इसके डायमेंशंस की, तो आपको इसमें इसकी लंबाई मिलने वाली है पाँच हज़ार एक सौ पैंतीस एम एम, चौड़ाई मिलने वाली उन्नीस सौ एम एम और ऊंचाई मिलने वाली है पच्चीस सौ पचास एम एम। यहाँ पर व्हील बेस की बात की जाए तो तीस पचास का यहाँ पर आपको इसका व्हील बेस देखने को मिलेगा। और ग्राउंड क्लियरेंस की बात करें तो दो सौ एम एम का यहाँ पर आपको इसका ग्राउंड क्लियरेंस मिल जाता है दोस्तों, इस ओनली Force Traveller 17+D का। और कुछ इस तरह का नज़र आता है इसका रियर लुक। यहाँ पर बात करते हैं इसके टेल यूनिट की, तो आपको इसमें stop lamp, parking lamps, indicator और रिवर्स में आपको यहाँ पर इसमें हेलोजन बल्ब देखने को मिलेगा। ट्रेवलर सुपर की बेसिंग, रिफ्लेक्टर एक दो तीन और चार, इसमें आपको रिवर्स पार्किंग सेंसर भी देखने को मिलेंगे। नंबर प्लेट्स की जगह फोर्स की आपको यहाँ पर बेसिंग देखने को मिलेगी। स्कूल बस की वही ब्रांडिंग। और ये यहाँ के वर्कशॉप के नंबर हैं। अजमेर के आसपास अगर आपकी लोकेशन और कोई गाड़ी ख़राब हो गई हो तो आप इन नंबर पर संपर्क कर सकते हैं यहाँ पर। और यहाँ पर मिल जाता है इसका स्पेयर व्हील। और यही बात कर लेते हैं सस्पेंशंस की, तो आपको इसमें मिलने वाला leaf spring with hydraulic shock absorber.
रियर।
और यहाँ पर आपको मिलता है इसमें बच्चों के लिए चढ़ने के लिए यहाँ पर मजबूत फुट स्टेप। और यहाँ से ओपन करते हैं और यहाँ पर स्टॉप के आपको यहाँ पर इसकी बेसिंग देखने को मिलेगी, यानी ग्राफिक्स, साइड डोर ट्रिम कुछ इस तरीके से, मजबूत grab handle, inner handle, window regulator handle.
यहाँ से आप आसानी से चढ़ सकते हैं। यहाँ पे सीट है, इस सीट को आप यहाँ से फोल्ड करके अंदर की तरफ आसानी से एंटर हो सकते हैं। ये फोल्ड हो चुकी है और इधर की तरफ से आप एंटर हो सकते हैं यहाँ से। ये मजबूत है और हैंडल्स मिल जाते हैं पकड़ने के लिए। सेफ्टी का काफ़ी अच्छे तरीके से यहाँ पे ध्यान रखा गया है। यहाँ देख सकते हैं ड्राइवर के यहाँ आसपास यहाँ पर ये एंगल्स लगाए गए हैं सेफ्टी के हिसाब से। हैंड ब्रेक लीवर, फ्लोर और कुछ इस तरीके नज़र आते हैं। Seating capacity two by two का इधर और थ्री बाई थ्री का इधर है। सत्रह प्लस डी है। ये रियर लॉक यहाँ से इसे ओपन कर सकते हैं आप। जैक और जैक रोड आपको यहाँ पर मिलेगी इसकी। और यहाँ पर बच्चों के बैग वगैरह रखने के लिए यहाँ पे ये लगाए गए हैं। नाइट्स मोड के लिए लाइट्स दी गई हैं। ऊपर एलईडी रूफ लाइट मिलने वाली है आपको। इमरजेंसी बटन और हर सीट के पीछे आपको कुछ इस प्रकार के हैंडल्स मिलने वाले हैं। बच्चे आसानी से इसे पकड़ के बैठ सकते हैं। यहाँ पर आपको मिलने वाला है इसका फायर एक्सटेंशन टैंक, जो कि सेंसर से जुड़ा हुआ है। इसकी एक आगे मशीन लगाई गई है, इसको बोलते हैं दोस्तों F D S S, fire detection suppression system, जो कि आग लगने पर ऑटोमेटिक काम करने लग जाएगा। इसके द्वारा सेंसर्स लगे हुए हैं इसमें। सात नोजल स्प्रे जुड़े हुए हैं इस इंजन पे, जिससे कि ऑटोमेटिक ये काम करने लग जाएगा। और अब ओपन करते हैं ड्राइवर साइड से। साइड डोर ट्रिम, मजबूत grab handle, inner handle, power window regulator handle, lock unlock, और एक यहाँ पर एक और आपको मैनुअल ही मिलता है इसमें, फायर एक्सटेंशन टैंक और कुछ इस तरह की सीटिंग हेडरेस्ट के साथ। यहाँ से इसकी आप हेड भी एडजस्ट कर सकते हैं और यहाँ से आगे पीछे मूव कर सकते हैं। Brake, clutch, accelerator, bonnet opening handle, यहाँ पर मिलता है four spoke steering wheel, power steering के साथ फोर्स मोटर का लोगो सामने, और कुछ इस तरह का दिखाई देता है इसका डैशबोर्ड, वाइपर्स के कंट्रोल्स, हेडलाइट यूनिट के कंट्रोल्स, और इसका मैंने आपको बताया था F D S S, glove box lock unlock के साथ, और काफ़ी स्पेस मिलता है इसके ग्लो बॉक्स में। हैंडल, हैंडल्स, स्टोव की ग्राफिक्स, यहाँ सनवाइजर मिलते हैं बिग साइज के, कोई भी वैनिटी मिरर या टिकट होल्डर नहीं मिलते हैं इनमें। एलईडी रूफ लाइट एक मिलती है फ्रंट में, और कुछ इस प्रकार का आईआरई मिलता है बिग साइज का, इस ड्राइवर केबिन की पूरी साइड कवर कर सकें। बारह वोल्टेज का charger socket, emergency button, DPF control, emergency hazards के कंट्रोल्स, रूफ लाइट के कंट्रोल्स और हेडलाइट लेवलिंग कंट्रोल्स। यहाँ मिलता है बैटरी कट ऑफ, यहाँ से आप इसका बैटरी कट ऑफ कर सकते हैं। Gear lever knob, five forward one reverse, और यहाँ से करते हैं की ऑन। सामने आप देख सकते हैं इसका डिजिटल इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर। इधर मिल जाता है आपको इसका आरपीएम मीटर, और यहाँ मिल जाता है इसका स्पीडोमीटर। जीरो से 180 की स्पीड है, लेकिन कंपनी आपको इसमें 60 किलोमीटर लॉक स्पीड करके देगी स्कूल के हिसाब से। इधर मिल जाता है फ्यूल लेवल गेज, इधर मिल जाता है इसका आपको टेम्परेचर का, इसके मोड से यहाँ पास के मोड्स भी सेट कर सकते हैं। और यहाँ से बोनट ओपन करते हैं और दिखाते हैं इसका इंजन आपको। सबसे पहले आप देखेंगे इसमें कि इसमें ए डब्ल्यू टैंक यानी कि यूरिया का टैंक नहीं है, ये देख सकते हैं। और ये अगर इसके इंजन की बात कर लेते हैं तो आपको इसमें मिलने वाला है इसमें F M two point six C R D I B S six four cylinder common rail diesel engine, जो कि नब्बे एच पी की पावर व ढाई सौ एन एम का मैक्सिमम टॉर्क जनरेट करता है। ये five speed manual Synchromesh gear box के साथ आता है। माइलेज की बात करें तो 12 से 14 किलोमीटर तक कंपनी इसमें माइलेज का दावा करती है। हाँ तो दोस्तों, कैसी लगी आपको ये all new Force Traveller school bus 17+D, हमें कमेंट में ज़रूर बताइएगा। हम मिलते हैं इसके नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए good bye and take care my all friends.